ओम साईं राम। मेरा नाम लक्ष्मी है, आपका मेरे channel secret recipe with LAXMI में स्वागत है। आज मैं आपके लिए रेडीमेड पिज़्ज़ा बेस से पिज़्ज़ा बना के दिखाने वाली हूँ। फिर चलिए चलते हैं पिज़्ज़ा बनाने के लिए। यहाँ पर मैंने रेडीमेड पिज़्ज़ा बेस लिया है। इसके ऊपर पिज़्ज़ा सॉस लगाएंगे। पिज़्ज़ा सॉस किनारों तक अच्छे से अप्लाई करेंगे और इसी के ऊपर मैंने मेयोनीज़ डाल दी है। मेयोनीज़ को भी अच्छे से अप्लाई कर लेंगे। मेयोनीज़ से टेस्ट एकदम बढ़िया आती है। अगर आपको ये पसंद नहीं मेयोनीज़ तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक प्याज लिया है, उसको छोटे टुकड़ों में कट करके लिया है। इसको पिज़्ज़ा के ऊपर हम लगाएंगे। उसी के साथ टमाटो लिया है, टमाटो के बीज निकाल दिए हैं। बीज निकाल के इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके लिया है। इसको प्याज के ऊपर हम रख देंगे। सब जगह हमें टमाटर अच्छे से अप्लाई कर लेने हैं, रख देंगे। उसी के साथ यहाँ पर मैंने चीज़ पहले से ही मैश करके लिया है। चीज़ से टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। आप चाहें तो अपने हिसाब से कम ज़्यादा चीज़ रख सकते हैं। अगर आप फिगर कॉन्शियस हैं तो आप चीज़ को स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मेरे बच्चों को चीज़ बहुत पसंद है, इसके लिए मैंने यहाँ पर Double चीज़ का इस्तेमाल किया है। इसी के साथ यहाँ पर हम ऑर्गिनो ऊपर से स्प्रिंकल कर लेंगे। ऑर्गिनो पिज़्ज़ा के साथ बहुत अच्छा लगता है। उसी के साथ chilli flakes, chilli flakes, oregano ये कंपलसरी डालें, इससे टेस्ट बढ़िया आएगा। उसी के साथ यहाँ पर हम काली मिर्च का भी उपयोग करेंगे। काली मिर्च का पाउडर लिया है, उसको हम दरदर, आप चाहें तो दरदरा पीस के भी डाल सकते हैं। और इसके ऊपर हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे और उसी के ऊपर मैंने Double चीज़ डाल दिया है। यहाँ पर देसी जुगाड़ करके मैंने बर्तन में अपना oven बनाया है। आप चाहें तो oven में भी पिज़्ज़ा को बना सकते हैं, लेकिन मेरे पास oven नहीं, इसके लिए मैंने एक बर्तन लिया है, उसके नीचे एक रिंग रख दी है और उसके ऊपर एक प्लेट के ऊपर मैंने पिज़्ज़ा रख दिया है। पिज़्ज़ा को एक 10 से 15 मिनट मीडियम लो फ्लेम पे बेक कर लेंगे। ये देख सकते हैं चीज़ अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, यानी हमारा पिज़्ज़ा अभी रेडी हो चुका है। इसको अब हम ध्यान से बाहर निकालेंगे। यह प्लेट बहुत ही गर्म है, इसके लिए केयरफुली एकदम ध्यान से आप इस प्लेट को बाहर निकालें, वरना आपको गर्म चटका भी लग सकता है। इजी और सिंपल रेसिपी के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। और आपको अगर ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए। अब इस पिज़्ज़ा को हमने एक प्लेट में निकाल दिया है। इस पिज़्ज़ा को टोमेटो केचप से गार्निशिंग करेंगे। उसी के साथ इसके ऊपर ऑर्गिनो और चिली फ्लेक्स भी डाल देंगे। पिज़्ज़ा कटर के सपोर्ट से इस पिज़्ज़ा को हम कट करके लेंगे। पिज़्ज़ा को मैंने 4 टुकड़ों में कट करके लिया है। आप इस पिज़्ज़ा को घर में ज़रूर बनाएं और इसको खा के एंजॉय कीजिए। सबको ये पिज़्ज़ा बहुत ही पसंद आएगा। इसमें सिर्फ प्याज और टमाटर का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो अपने मन के हिसाब से कोई भी और सब्जियां यूज़ कर सकते हैं। बच्चों के साथ बड़ों को भी ये पिज़्ज़ा बहुत पसंद आएगा। अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद।